नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है BHU वाले The Historika के इस चैनल पे। आज के इस वीडियो में ये स्पेशल होने वाला है बेसिकली उन बच्चों के लिए जो बच्चे CUET PG 2024 हिस्ट्री से तैयारी कर रहे हैं। आपके लिए 40 दिन की फुल स्ट्रेटजी जो है वो मैंने बनाई हुई है और एक आइडिया देने का प्रयास करूंगा इस वीडियो में कि कैसे एक बच्चा जो सिलेबस तक नहीं जानता है, एक बच्चा जो जिसे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है तैयारी करने के बावजूद, एक बच्चा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख करके डर जा रहा है, वो कैसे अपनी तैयारी को शुरुआत दे और कैसे अपने अंदर एक महीने के प्रैक्टिस के बाद मोटिवेशन और कॉन्फिडेंस ला सके। इस वीडियो का यही प्रयास रहेगा। बाकी ये वीडियो उन बच्चों के लिए भी हेल्पफुल होगा जो काफी दिनों से अभी तैयारी कर रहे हैं और अच्छी तैयारी उनकी चल रही है, लेकिन कभी-कभी उतार चढ़ाव जो है वो देखने को मिलता है। तो आज मैं दो तरीके से आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन हिट कर लीजिएगा, क्योंकि सारी जानकारियां आपको CUET PG हिस्ट्री से अगर आप हैं तब तो आपको सारी जानकारियां मिलेंगी ही मिलेंगी। वैसे CUET PG से हैं यानी केवल अन्य सब्जेक्ट से हैं तो भी आपको काफी मददगार ये चैनल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। मैं बता रहा था कि मैं इस दो पैटर्न के साथ इस वीडियो को बताऊंगा। पहला है कि सिलेबस में क्या-क्या चीजें दी हुई हैं और दूसरी चीज है कि पीवाईक्यू उससे रिलेटेड कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जाहिर सी बात है कि ये वीडियो बेसिकली उन बच्चों के लिए है जो नया शुरुआत कर रहे हैं, तो हमने वैसे क्वेश्चंस रखे हैं जो आपको मोटिवेशन दे, वैसे क्वेश्चंस रखे हैं जो आप देख करके लगे कि हाँ तैयारी कर सकते हैं, हो सकता है अगर मैं प्रयास करूं तो मेरा सिलेक्शन हो सकता है। बस यही प्रयास, यही मोटिवेशन देने का इसमें कोशिश रहेगा। तो सबसे पहले ये जो पहला पेज है, अगर आप सिलेबस भी देखेंगे तो यही पेज आपको दिखेगा। वो पेज में क्या है कि प्रश्न पत्र जो होगा उसमें 75 क्वेश्चंस होंगे और हर जो क्वेश्चन होगा वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज का होगा, यानी डोमेन नॉलेज का ही आपका क्वेश्चन होगा। हिस्ट्री से ही सारे 75 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सारे क्वेश्चन जो है वो नेसेसरी यानी कंपलसरी हैं और हर क्वेश्चन जो होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें जो अगर बंटवारे की बात करें तो ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं कि 25, 25, 25 का होता है, ठीक है। अब इसमें से मतलब ये एंशिएंट हिस्ट्री और ये मेडाइवल हिस्ट्री और ये जो है वो मॉडर्न हिस्ट्री। कभी-कभी जो है मॉडर्न हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस ज्यादा पूछ लिए जाते हैं, कभी एंशिएंट हिस्ट्री के, कभी मिडाइवल हिस्ट्री के, तो उस पर नहीं जाना है, हमें बराबर मेहनत तीनों पे करना है। लेकिन इसकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, कैसे हम शुरुआत करें, तो उसके लिए मैं यही बताता हूं कि आपको इन तीनों में से यानी एंशिएंट, मिडाइवल और मॉडर्न में से आपको सबसे आसान जो लगता हो उसके साथ आगे बढ़िए, उसको शुरुआत करिए और जल्द से जल्द उसको खत्म खत्म करके अगला जो है खत्म है ना, खत्म करके अगला जो अपना सेक्शन है, अगला जो पोर्ट, जो हमारा पार्ट है उसको देखने का प्रयास करेंगे हम लोग, ठीक है। तो इस, इस स्ट्रेटेजी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। चलिए अभी मैं एंशिएंट का जो है वो आपको दिखाता हूं कि पहला जो हमारा क्या है, इसमें क्या दिया हुआ है। जैसे स्टोन एज है, एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया के आपका क्या पूछा जाएगा, टेन थाउजेंड बीसी से आपको पूछा जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स एडी तक। ये आपका कहां तक आता है, ये पूरा हमारा प्राचीन <coughs> इतिहास आता है, यानी आप एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में इसी, इसी सेक्शन में, इसी एरा में पढ़ते हैं, ठीक। इसमें आपका अर्ली मिडाइवल हिस्ट्री भी शामिल हो जाता है, क्योंकि ट्वेल्व जीरो सिक्स से आपको पता है कि क्या गुलाम वंश यानी स्लेव डायनेस्टी जो है वो शुरुआत हो जाती है, ठीक है। अब इसमें देखिए पहली चीज क्या है, पहला जो टॉपिक यहां पर दिया हुआ है वो क्या है, स्टोन एज। स्टोन एज के बारे में आपको पढ़ना होगा। पैलियोलिथिक एज, मेजोलिथिक एज और नियोलिथिक एज, ये तीनों चीजें होती है, और चालकोलिथिक एज जो है वो यहां पर आता है, ठीक है। चाल, ये सब जो पोर्शंस है इसमें कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जैसे क्वेश्चंस क्या होते हैं कि जो पैलियोलिथिक एज था उसमें पत्थरों का आ, कौन सा, आ, किस प्रकार के पत्थर यूज किए जाते थे, है ना, स्टोन कौन से थे। उसके साथ और क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि इसका टाइम पीरियड क्या है, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हालांकि हो गया। हाँ, इंडिया में इसके कौन कौन से लोकेशंस पाए गए हैं, कौन सी जगह से कौन सी वस्तु मिली है किस एज की, ये सब जो चीजें होती है ये इस एज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। नियोलिथिक एज से भी काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्योंकि नियोलिथिक साइट्स बहुत सारे हैं, ठीक है ना। ब्लेड ब्यूरिन कल्चर के बारे में पूछा जा सकता है। उसके बाद सोहन घाटी जो सभ्यता है इंडिया की नियोलिथिक कल्चर की, उसके बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जब भी आप पढ़ें तो इन टर्म्स को और ज्यादा गहराई से समझने का प्रयास करें, ठीक है। हालांकि मैं बच्चों को कम सजेस्ट करता हूं कि अगर आप अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं तो एंशिएंट से मत कीजिए, मेरा ऐसा प्रयास रहता है, क्योंकि मुझे पर्सनली उसके जो डेटा है या उसमें इतनी सारी चीजें हैं कि थोड़ा सा याद कर पाना वो कठिन मुझे मालूम होता है। तो मैं क्या सजेस्ट करता हूं कि आप मिडाइवल से या मॉडर्न से, कोई दोनों में से एक आप चुनिए, और जो एंशिएंट हिस्ट्री अगर आपको पसंद है तो फिर तो कोई बात नहीं, वैसे मिडाइवल या मॉडर्न से शुरू करिए और उसके बाद एंशिएंट की तरफ आगे बढ़िए, ठीक है। तो ये पहला पेज का मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा जो है वो है हमारे पास सिंधु घाटी सभ्यता यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसमें हम आर्यंस का जो आगमन है, आर्यंस जब आए, जिसके बाद वैदिक कल्चर शुरू होती है हमारी, है ना, फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से। तो उस कल्चर में आर्यंस जो आए तो वो कहां से आए, ठीक है, ये किसका, किसकी किसकी थ्योरी है, है ना। उसके बाद उन, उनकी सभ्यता क्या थी, वैदिक कल्चर में कैसे वो यज्ञ करते थे, आ, किस, आ, किस पोर्शन के यानी पशुओं के देवता कौन थे, आ, आ, अग्नि का कितने बार यूज हुआ है वेदों में, अग्नि शब्द का, है ना, कौन कौन सी नदियां हैं, ये सब चीजें जो है, आ, सारी नदियों का पुराना नाम क्या है, ये टर्म्स आप इस पोर्शन में ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद आपका है <coughs> राज्य गठन यानी state formation in ancient history, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां से देखिए, आप एक चीज समझिए कि स्टेट फॉर्मेशन के बारे में थोड़ा सा मैं यहां बता दूंगा, बाकी तो हमने कोर्सेज जो लॉन्च किए उसमें बहुत सारी चीजें बताई गई हैं, मैं उसके बारे में अभी बात नहीं करूंगा। तो थोड़ा सा स्टेट फॉर्मेशन के बारे में समझ लेते हैं। स्टेट फॉर्मेशन के पीछे पता है क्या है, पहले जो सबसे पहली चीज मानी जाती है वो माना जाता है आयरन का। ये जो खोज होता है वो होता है थाउजेंड बीसी में।
1000 बीसी में जो है वो आयरन पाया जाता है, पहली बार लोहा का खोज होता है। इससे क्या होता है कि कृषि में बहुत ज्यादा उछाल आता है, कृषि बहुत ज्यादा, लोग एग्रीकल्चर को बहुत ज्यादा प्रमोट करते हैं। एग्रीकल्चर प्रमोट होने के बाद क्या होता है कि लोगों के पास अपने खाने से ज्यादा अनाज जो है वो पैदा होती है। ऐसा पैदा होने की वजह से मार्केट बनता है, क्योंकि वो सामान बेचने के लिए जा, जाने हो, जाते हैं वो लोग, ठीक है। और वहां जाने के बाद क्या होता है, बार्टर सिस्टम से मार्केटिंग होती है। ये सब चीजें होने में क्या होता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत ज्यादा धन इकट्ठा करते हैं और यहीं से हमारा राज्य फॉर्मेशन का काम जो है वो आगे बढ़ता है, ठीक है। ये सिंपली मैंने बता दिया एक आपको आइडिया देने के लिए। तो ये इसमें आपको हर्यक डायनेस्टी हो गया, नंद डायनेस्टी हो गया, उसके बाद मौर्यन वगैरह आ जाएगा, महाजनपदास आ जाएगा। ये सब चीजें आपको इस पोर्शन में आपको स्पेसिफिकली पढ़ना होगा। देखिए अब ये जो आता है स्टेट फॉर्मेशन की बात आती है तो उसमें कई सारी चीजें होती हैं। पहला होता है सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो होता है पॉलिटिकल हिस्ट्री, यानी उसमें राजा कौन से थे, उन्होंने क्या-क्या काम किया, उसके बाद उनका नाम, मतलब नाम के जगह पे आगे अगर गुप्ता वगैरह में आएंगे तो आपको पता चलेगा कि उनके उपाधि क्या थी, ठीक है। उसके बाद उनका टाइम पीरियड क्या रहा है अप्रॉक्स। तो ये आपको ध्यान में, ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी होंगी। उसके साथ साथ कुछ और मिसलेनियस चीजें होती हैं जो पॉलिटिकल हिस्ट्री में आपको ध्यान रखना होता है। दूसरी चीज आती है आर्थिक और सामाजिक इतिहास आता है, और उसके साथ साथ आर्किटेक्चर का भी एक पोर्शन होता है। तो आर्थिक और सामाजिक इतिहास से भी क्वेश्चंस अच्छे खासे पूछे जाते हैं। जैसे आपको पूछ लेगा कि मौर्य काल में निष्क क्या था, ठीक है, मौर्य काल में निष्क क्या था, अगर ये क्वेश्चन पूछा गया तो आपको बताना होगा कि क्या था, वो सिक्का था। वहीं अगर वैदिक काल में निष्क की बात करें तो वो आभूषण के तौर पर यूज होता था। इस तरह के क्वेश्चंस ये आता है आपको इकोनॉमिकल हिस्ट्री में, ठीक है। तो ये सब जब टर्म्स दिखे आपको तो आप ध्यान से देखेंगे। जैसे ये सूची वन से दो का मिलान करना है और सबसे पुराना पोतगाह का पूछा गया है, ये ये मैं आंसर करने की कोशिश नहीं करूंगा, मैं चाहूंगा कि आप ही आंसर करें और ये देखें कि क्या इस इन सब का आंसर आप कर सकते हैं। जैसे देखिए मार्शल ने मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया, आपको पता है कि रखालदास बनर्जी ने 1922 में किया था, लेकिन अगर मोहनजोदड़ो का मार्शल के बारे में बात करेंगे तो इन्होंने किया था 1931 में, ठीक है। दयाराम साहनी का आपको पता ही है 1921 में इन्होंने किया था, हड़प्पा का, हड़प्पा का जो खुदाई हुआ था, ठीक है। तो अब इससे हम लोग मिलाने का प्रयास करते हैं कि ए का टू कहां पर है, ए का टू यहां है, ए का टू यहां है, और बी का वन और बी का थर्ड दिया हुआ है, तो यानी ये जो है हमारा बी का थर्ड ये वाला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। बात समझ में आ गई। तो इस तरह से अगर एक दो ऑप्शन भी आपको पता है तो बाकी सारे आप मिला सकते हैं। जैसे सी का फोर और डी का वन हो गया तो सी का फोर कर लेंगे और डी का वन कर लेंगे। जो कनिंग, कनिंघम को एक मुद्रा मिली थी हड़प्पा की वो 1853 में, और वत्स ने जो हड़प्पा का जो उत्खनन किया था वो 1940 में किया था। बात समझ में आ गई। माधव स्वरूप वत्स जो थे उन्होंने खुद, और ये पोतगा वाला तो आपको पता ही है, लोथल में डॉकयार्ड सबसे बड़ा जो है सिंधु घाटी सभ्यता का मिला था। तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चंस मैं उठा करके लाया हूं, ये आपके पिछले दो साल के क्वेश्चन है, पीवाईक्यू क्वेश्चन है, ठीक है। इनका मैं दोनों लैंग्वेजेस में नहीं कर पाया, एक एक लैंग्वेज में कोई ना कोई आपको मिल जाएगा।
Rise of ancient Indian empire, आप लोग अगर अभी पढ़ रहे हैं तो बुक मतलब कॉपी पे लिखते रहिएगा, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है और एक भी पोर्शन आपको छोड़ना नहीं है, एक सेकंड स्किप मत करिए, एकदम आराम से पूरा थ्रू आउट द वीडियो, बहुत लंबी वीडियो बनने वाली है, आराम से देखते जाइए, समझ में आपको आता जाएगा कैसे पढ़ना है ये मैं बताने वाला हूं, ठीक है। तो ये लिखते जाइए। उसके साथ एक चीज और बता रहा हूं आपके लिए, <coughs> हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आपके 40 दिन का एक चार्ट बनने वाला है वो हमने अपलोड कर रखा है, डाल रखा है, तो आप उसको डाउनलोड करके उसको प्रिंट कराइए और जाकर के अपने घर पे चिपकाइए। कुछ ऐसी लाइंस लिखी हुई हैं जो भी जो कि आपको हमेशा मोटिवेट करती रहेंगी, तो उनको भी आप प्रिंट करा करके जो है वो अपने घर पे लगा सकते हैं। अब rise of ancient Indian empire होता है जिसमें आपको हर एक डायनेस्टी पढ़ना है, शिशुनाग डायनेस्टी पढ़ना है, नंद डायनेस्टी पढ़ना है। उसके बाद एज ऑफ रिलीजन आ जाता है जिसमें हम बुद्धिज्म और जैनिज्म के बारे में पढ़ते हैं सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बीसी के बाद, ठीक है ना। तो ये आपका टाइम पीरियड था बुद्धिज्म और जैनिज्म का। और हर्यंक डायनेस्टी, शिशुनाग और नंदा के डायनेस्टी, ये शुरुआत फॉर्मेशन थे जब हमारा एक क्या बोलेंगे किंगडम का उदय जो है वो हमें देखने को मिल रहा होता है महाजनपदास के बारे में, ठीक। मगध में अंग महाजनपद को निम्नलिखित में से किस शासक ने मिलाया था? तो ये जब हर एक डायनेस्टी पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि बिंबिसार ने ये काम किया था, ठीक। उसके बाद सर्वप्रथम बौद्ध भिक्षुणी कौन बनी थी? हालांकि ऐसा बहुत कम चांस है कि आप इसका आंसर मतलब आ, <coughs> क्या कहें इसका जो है वो <coughs> ऐसे क्वेश्चंस आप देख पाएंगे, है ना, बहुत कम चांसेस है। 2022 में ये पूछा गया, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहते हैं तो कम से कम अगर आप बेसिक्स पढ़ेंगे, एक बार पढ़ने चलेंगे ना, तो थोड़ा सा आपको आइडिया लगेगा कि प्रजापति गौतमी जो है वो कौन थी, कैसे उन्होंने बौद्ध धर्म को ज्वाइन किया था, ठीक है। तो ये मैंने समझा दिया हर एक डायनेस्टी, शिशुनाग डायनेस्टी, नंदा डायनेस्टी के बारे में आप पॉलिटिकल उसका पढ़ेंगे, कौन किसका पुत्र था, कैसे उसने मिलाया, है ना, क्या क्या चीजें उसने की, कैसे वैवाहिक संबंध स्थापित करके उसने राजाओं से मिलाने की कोशिश की, ठीक है। तो ये सब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। बिंबिसार कौन था, बिंदुसार कौन था, ठीक है। उस, उसके बाद शिशुनाग डायनेस्टी के बारे में आप पढ़ेंगे, ठीक। उसके बाद आपका आता है घनानंद के बारे में आपको पढ़ना होगा लास्ट में, जिसे हरा करके मौर्य अंपायर जो है वो एस्टेब्लिश होता है, ठीक। उसके बाद अब आ जाएगा मौर्यन एज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें कुछ चीजें मैं स्पेशली मैं बता रहा हूं, इसकी जो हमारी सोशल हिस्ट्री है इसको आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। पॉलिटिकल हिस्ट्री आपको पता होगी, मुझे ऐसी उम्मीद है, अगर नहीं पता है तो चंद्रगुप्त कौन था, बिंदुसार कौन था, अशोक कौन था, ये सब थोड़ा सा आप पढ़ लीजिए। उसके बाद इसकी सोशल हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो अर्थशास्त्र में लिखा गया है, जो न्यायिक पद्धतियां थी, उसके बाद राज्य का जो फॉर्मेशन के लिए तरीके जो अर्थशास्त्र में लिखे गए हैं, इंडिका से हमें क्या मिला है, ये सब पढ़ना बहुत जरूरी है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो बात आती है वो आती है अशोक से।
अशोक के जितने भी शिलालेख हैं, स्तंभ लेख हैं, ये लिख करके आपको चिपकाना चाहिए। आप अपने घर पे चिपकाइए कि कौन सा कहां से मिला है, किसमें क्या मेंशन किया गया है, ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। और चाहे वो मैच द फॉलोइंग में हो, कथन कारक में हो, या फिर सीधा सीधा स्टेटमेंट आ जाए, तो इसका कुछ कह नहीं सकते, तो इसलिए आपको इसको पढ़ना पड़ेगा। तो कंटक शोधन जो था वो क्या था, फौजदारी अदालतें थी। अब ये दोनों चीजें पढ़ेंगे, दीवानी अदालतों को क्या बोला जाता था, फौजदारी अदालतों को क्या बोला जाता था, ये सब चीजें आपको इसमें पढ़ने को मिलेंगी। सामाजिक हिस्ट्री में ही ये पढ़ना पड़ेगा। अब उसके बाद आता है post Mauryan history. Post Mauryan period में क्या है, इंडो ग्रीक है, ठीक है, इंडो ग्रीक आता है। उसके बाद शक आते हैं, कुषाण आते हैं, वेस्टर्न क्षत्रपाज आते हैं, पश्चिमी क्षत्रप। तो इनके बारे में भी आप एक एक करके इसके जो गोंडोफर्नीज थे उसने कौन सा सिक्का चलाया था, ठीक है, विम कडफिसस का नाम क्या था, मतलब विम कडफिसस जो है वो किस भाग से आया था, कनिष्क के बारे में पढ़ने को मिलेगा, कनिष्क बहुत इंपॉर्टेंट शासक इसमें आता है शक में। तो इस तरह से एक पोस्ट मौर्यन पीरियड का एक लंबा कार्यकाल रहा है जिसमें अलग से जो विदेशी शासक थे, विदेशी जो आक्रांता थे, वो आकर के भारत में राज करते हैं। और उसके बाद गुप्ता पीरियड की बात आएगी और गुप्ता पीरियड में हम जो है वो आगे देखेंगे। जैसे early state of and society of South India, हाँ अब ये भी थोड़ा सा अभी संगम एज वगैरह से जुड़ा हुआ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन अगर आपको इसमें इंटरेस्ट नहीं है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है, अभी शुरुआत के लिए, लेकिन इसको एक नजर देखना मत भूलिएगा। अब खारवेल का पढ़ेंगे हम लोग, सातवाहना के पढ़ेंगे, फिर तमिल एंड तमिल स्टेट, तमिल स्टेट्स है एंड संगम एज। संगम एज जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आ जाता है। जैसे इसमें एक देख सकते हैं क्वेश्चन की कौन सी तमिल कृति जो है वो जैन दर्शन के महत्व को प्रदर्शित करती है, ठीक है। तो यहां जो है वो शिलपद्दिकारम जो है वो क्या करता है, आपको जैन दर्शन को के महत्व को स्थापित करता है। अगर एक भी बार आप पढ़ेंगे तो शिलपद्दिकारम किसके बारे में है, उसके बाद मणि मेखलई के बारे में आप पढ़ लेंगे, फिर तिरुकुरल के बारे में आप पढ़ लेंगे, ये जो है वो वणिक के बारे में एक कथा बहुत प्यारी सी आती है। तो शिन गुट्टवन कौन था इसके बारे में आप पढ़ना पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सब कहानियां हैं संगम एज की जो आपको जाननी जरूरी है, अलग अलग किताबों में लिखी गई है, उनमें क्या है, किताबों के बारे में कम से कम जो पुस्तकें उस समय की आती हैं वो आप देखना मत भूलिएगा, ठीक है। आगे इस जो ये सब जो डायनेस्टीज है इसमें भी पॉलिटिकल हिस्ट्री बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे सातवाहना डायनेस्टी में मैं बात करूं तो विमेन जो है वो उस समय बहुत ज्यादा डोमिनेट थी, यानी मातृसत्तात्मक जो है वो उस समय शासन हुआ करता था, जो उस समय का पीरियड था वो हुआ करता था, ठीक है। तो ये सब चीजें आप थोड़ा सा एक बार ध्यान देंगे जो बाद में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो। लेकिन ये जो है आप इसको नहीं छोड़ेंगे, आपको गुप्तास, वाकाटकास और वर्धनाज, वर्धनाज इंपॉर्टेंट है, गुप, गुप्ताज इंपॉर्टेंट है, इनका आप एडमिनिस्ट्रेशन तो देखेंगे ही देखेंगे। अब इसमें जैसे है समुद्रगुप्त के सैनिक विजयों का जो है वो शानदार वर्णन जो है वो किसने किया था, ये सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछ देगा, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, आपको हरिषेण जो है वो आप लगा देंगे, बात समझ में आ गई, हरिषेण लगा देंगे। उसके बाद कालिदास किसके थे, यशोधर्मन किसके थे, मेघवर्मन किसके थे, रवि कीर्ति के बारे में आपको समझ में आएगा। तो ये सब आपको बहुत जरूरी है, इनको आप पढ़ेंगे, इनकी नीतियों के बारे में, प्रयाग प्रशस्ति के बारे में पढ़ना पड़ेगा, प्रयाग प्रशस्ति में कितने शासकों के बारे में जिक्र किया गया है, क्या लिखा गया है, ये सब चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी, ठीक। वर्धन डायनेस्टी में उसके बाद यहीं पर एक चीज और आती है, विदेशी शासकों का क्रम शुरू होता है। तो चाइनीज जो विदेशी यात्रियों का क्रम शुरू होता है तो उनके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा, उसको भी थोड़ा सा ध्यान से आप पढ़ेंगे। फिर सोसाइटी और कल्चर की बात आती है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड होता है जब हमारा क्या शुरू होता है, मंदिर निर्माण की कला जो है शुरू होती है, टेम्पल मेकिंग। तो उसमें क्या क्या चीजें लगी हैं, कौन सी मंदिर जो है वो किस काल की है। उसके बाद इसमें जो है और क्या पूछ सकता है, जैसे उपाधियों के बारे में मैं बता रहा था गुप्ताज के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है। उसके बाद कौन कौन सी जगहें हैं, कहां पे इनका जिक्र मिलता है, है ना। सिक्कों के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट, यहां पर किस प्रकार के धनुर्धारी प्रकार होता है, ठीक है। उसके बाद वीणा बजाते हुए समुद्रगुप्त का एक सिक्का है। तो इस तरह से कई सारी चीजें हैं, न्यूमिस्मेटिक्स में भी थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। लेकिन अगर बेसिक्स आप पढ़ेंगे तो एडमिनिस्ट्रेशन कम से कम आपको एकदम क्लियर होना चाहिए कि चंद्रगुप्त सेकंड कौन है, समुद्रगुप्त कौन है, चंद्रगुप्त कौन है, चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगुप्त कौन है, है ना। तो ये सब डिफरेंस थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए, ये बेसिक्स के लिए मैं बता रहा हूं। चलिए आगे आ जाते हैं, regional states during Gupta era. इसमें क्या क्या था, कदम्बाज थे, पल्लवाज थे, चालुक्याज थे, बादामी के चालुक्याज थे, ठीक है। उसके बाद पॉलिटी एंड एडमिनिस्ट्रेशन इनका पढ़ना है, literature growth and growth of Vaishnavas and Shaiva religion, ये पूछा जाता है, वैष्णव और शैव रिलीजन का क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। उसके बाद पालाज, सेना, सेनाज और राष्ट्रकूटाज के बारे में पढ़ेंगे, परमार्स के बारे में पढ़ेंगे, पॉलिटी और एडमिनिस्ट्रेशन इनका पढ़ना है। तो इसको आप जब देखेंगे ना, जब भी आप पढ़ने बैठिए तो आप इसको ध्यान से देखिए। जैसे यहां पर क्या है कि ये जो कदमबाज, पल्लवाज और चालुक्याज का आपको पॉलिटी पढ़ना है, एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ना है और लिटरेचर पढ़ना है, ठीक है। और वहीं अगर इनकी बात करें, जैसे यहां पर क्या है, पाल, सेन और राष्ट्रकूट और परमार, इनका पॉलिटी और एडमिनिस्ट्रेशन ही केवल पढ़ना है, ठीक है ना, यहां लिटरेचर की बात नहीं आएगी। तो इस तरह से इस पोर्शन को आप ध्यान से देखेंगे और आप सिलेबस डाउनलोड कर लीजिएगा, यह भी एक महत्वपूर्ण चीज है। हमने सिलेबस जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, फ्री में आप डाउनलोड करके आप उसको प्रिंट कराइए, प्रिंट कराने के बाद अपने पास रखिए, उसको हिंदी अगर ट्रांसलेट करना चाहते तो करके उसको रख लीजिए, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी जो मैंने आपको अभी बताया। आगे चलते हैं, आगे आते हैं तो हमारे पास आता है अर्ली मिडाइवल इंडिया, ठीक है।
अर्ली मिडाइवल इंडिया का जो टाइम पीरियड आता है वो 750 से लेकर के 1206 तक आता है। अब यहाँ पे आपको इस्लाम का उदय जो है वो बहुत महत्वपूर्ण चीज होती है। उसके बाद उत्तरी भारत में प्रमुख राजनीतिक घटनाक्रम क्या होता है, राजपूतों का उदय आप पढ़ेंगे, ठीक है, कौन कौन से राजपूत थे, उसके उनका उदय कैसे होता है, ठीक। उसके बाद <coughs> नेक्स्ट जो आता है द चोलास के बारे में आपको पढ़ना होगा। एडमिनिस्ट्रेशन और विलेज इकोनॉमी, उर क्या है, है ना, उर क्या है। <coughs> उसके बाद ऐसे ही कुछ क्वेश्चन जो है एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा हुआ आपको पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद इनकी सोसाइटी के बारे में आपको पढ़ना होगा। इंडियन फ्यूडलिज्म एक इंपॉर्टेंट होता है, एग्रेरियन इकोनॉमी उस समय थी और अर्बन सेटलमेंट हो रहे थे, ठीक है। ट्रेड एंड कॉमर्स भी इनका आपको पढ़ना पड़ेगा। ये अर्ली मिडाइवल का एक पोर्शन है जो कि लगभग आपको मैं बता रहा हूं, अगर आप पढ़ने चलेंगे तो दो से तीन दिन में मैक्सिमम आप आराम से कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, एक नजर में कम से कम। हाँ, एक चीज और यहां पर मैं थोड़ा सा आप लोगों को बताऊंगा कि जब आप इस, इस जर्नी में चल रहे होंगे, जब आप ये जर्नी पूरा कर रहे होंगे, तो यहां पर एक समस्या बहुत महत्वपूर्ण आएगी, वो आएगी कि आप पढ़ेंगे और आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है, पढ़ेंगे और समझ में नहीं आएगा। और आपकी एक्सपेक्टेशन क्या रहेगी कि मैं जब पढ़ूं तो मुझे सारी चीजें समझ में आए, ठीक है, हर चीज मैं रटता जाऊं, हर चीज मुझे याद होता जाए। इससे घबराना नहीं है। ये तय है कि आप भूलेंगे, ये तय है कि कुछ चीजें आपको समझ में नहीं आएगी, लेकिन जीतेगा वही जो लगातार पढ़ता रहे, जो हार के बाद भी पढ़ता रहे, जो तमाम डिमोटिवेशंस के बाद भी पढ़ता रहे, जो तमाम डिफिकल्टीज जो आपके जीवन में बाधाएं आएंगी, कई सारी परेशानियां आएंगी, उसके बाद भी पढ़ता रहे, वही बच्चा जो है वो आगे चल के दोबारा जब पढ़ेंगे आप या तिबारा जब आप पढ़ेंगे तब जाकर के वो चीजें क्लियर होंगी। तो इसलिए जो चीज आपको समझ में नहीं आ रही, जो पोर्शन आपको लग रहा है कि ये थोड़ा सा कठिन हो रहा है, तो एक नजर बस घुमा लीजिए, एक नजर बस देख लीजिए और उसके बाद आगे बढ़ जाइए। कुछ ऐसे पोर्शन आएंगे जिसमें मजा आएगा तो उसको अच्छे से पढ़ेंगे हम। बात समझ में आ गई। कुल मिला जुला करके हमारा जो मोटिवेशन होने वाला है वो होने वाला है कंसिस्टेंसी। हमारा जो टारगेट होने वाला है वो होने वाला है कंसिस्टेंसी, लगातार पढ़ाई करते रहना। बात समझ में आ रही है। तो ये जो आ, मैंने एक बताया जो अर्ली मिडाइवल से क्वेश्चंस पूछे जाता है, ठीक है। जैसे यहां पर पूछ देगा कि किसके शासनकाल में चोल साम्राज्य की वास्तविक महानता की शुरू हो, शुरुआत होती है, तो यहां क्या हो जाएगा, अरुमोली वर्मन हो जाएगा, राजराज फर्स्ट इसे बोला जाता है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद यहां पर क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से वह कौन चौहान शासक था जिसने कवियों तथा विद्वानों को संरक्षण दिया। अजमेर में एक संस्कृत महाविद्यालय और अन्ना सागर झील एवं अनेकों सुंदर मंदिर बनवाए। ये क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा जा सकता है। बात समझ में आई। तो जब आप आ, क्या कहते हैं आ, गुलाम डायनेस्टी पढ़ रहे होंगे, है ना, गुलाम वंश के बारे में जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर आपको पता चलेगा एक अढ़ाई दिन का झोपड़ा आता है।
अढ़ाई दिन के झोपड़े पर जब आप पढ़ेंगे तो समझ में आएगा वो कि हरिकेली नाटक जो है वो लिखा हुआ है और वो नाटक क्या है, विग्रहराज चतुर्थ का ही है। तो यहां से कहीं, हाँ, और ये संस्कृत महाविद्यालय जो बात आ रही है तो इसी से आप थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि क्या हो जाएगा इसका, विग्रहराज जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो इस तरह से आपको रिलेट भी करनी है, कुछ चीजें टर्म्स जो उसमें दिए हैं उसको समझते हुए ही क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। आगे आ जाते हैं, हमारा क्या आता है मिडाइवल हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जो कि 1206 से लेकर के 1707 यानी औरंगजेब की मृत्यु तक चलता है। ठीक है, इसमें क्या क्या है इंपॉर्टेंट, सबसे पहली जो चीज है वो है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ दिल्ली सल्तनत रूल, जिसमें आपको क्या पढ़ना है अलग अलग, जैसे मामलुक पढ़ेंगे आप, खिलजी डायनेस्टी पढ़ेंगे, तुगलक पढ़ेंगे, तुगलक डायनेस्टी तक, यानी आपको सैयद और लोदी ये दो जो डायनेस्टीज है वो आपको नहीं पढ़ना है। ठीक, इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे। तो यानी तीन को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, बाकी दो को छोड़ देना है। ठीक, इसको आप ध्यान रखिए। अब इसमें किसको आप ज्यादा पढ़ेंगे, तो इसमें तीनों को बराबर ध्यान देना है। आपका जो मैक्सिमम समय जाएगा वो मामलुक और तुगलक में जाएगा, क्योंकि इनका टाइम पीरियड थोड़ा सा ज्यादा था। ठीक, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिल्ली सल्तनत पढ़ना है। अब इसमें मिलिट्री रिफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इक्ता सिस्टम के बारे में पूछा जाता है <coughs> मिलिट्री रिफॉर्म्स में। उसके बाद कौन कौन सी कौन कौन सी संस्थाओं का गठन हुआ, तुर्काने चहलगानी हो गया, उसके बाद बरीद क्या था, ये सब चीजें जो है वो कई सारी पूछी जाती हैं। सिंचाई सुधार के बारे में क्वेश्चंस पूछे जा सकते, किसने किया था। उसके बाद बाजार व्यवस्था से जो अलाउद्दीन खिलजी की थी उससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो इन सब चीजों को जो आप पढ़ेंगे तो उस पर बहुत ध्यान से आप पढ़ेंगे। साथ में इनका टाइम पीरियड, पॉलिटिकल हिस्ट्री तो एकदम क्लियर होनी ही चाहिए, कौन सा राजा किसके बाद आता है, उसका टाइम पीरियड कितना था, वो उसका पहले से रिलेशन क्या, क्या था, है ना। तो ये सब चीजें आप ध्यान से पढ़ने वाले हैं। उसके बाद है कि ये क्वेश्चन पूछा गया है किसने चीनी सम्राट को कश्मीरी शाल जो है वो एक भेंट स्वरूप भिजवाया था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो मोहम्मद तुगलक हो जाएगा। कई सारे बच्चे इस क्वेश्चन को देख करके बहुत परेशान हो गए थे, लेकिन नॉर्मल एनसीईआरटी जब आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जिनका जवाब किसी को नहीं पता होता है एग्जाम हॉल में, तो वैसे क्वेश्चंस को देख करके डरना भी नहीं है। और उसके साथ साथ सौंदर्य क्या था, ये तो कई जगह पर जिक्र आया है, तो इसको भी आप अगर आप क्या कहते हैं, मुर्शिद कुली खान ने भी सौंदर्य ऋण दिया था, ये किसानों के लिए दिया जाने वाला ऋण था, जो अभी लोन दिया जाता है, फार्मर्स लोन दिया जाता है, है ना। तो <clears throat> ये कृषि ऋण था और ये मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा भी उस समय दिया गया था और मुर्शिद कुली खान ने भी दिया था, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन जो है वो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं। आगे आ जाते हैं art and architecture of Vijayanagar, इसको आपको पढ़ना है। उसके बाद बहमनी किंगडम के बारे में भी पढ़ना है, इनका राइज क्या था, कितने थे, ठीक है। उसके बाद सोशल लाइफ, इकोनॉमिक लाइफ और एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में भी आपको पढ़ना होगा। और सबसे लास्ट में जो आता है मिडाइवल हिस्ट्री का, वो आता है भक्ति मूवमेंट एंड सूफी मूवमेंट। इसमें भी कई सारे क्वेश्चन, जैसे संप्रदाय कितने थे, आपको जो भक्ति मूवमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आ, जैसे पूछ देगा आपको कि कबीर दास, रामानंद, ऐसे कुछ क्रम दे देगा, है ना, संतों का, और पूछेगा कि इनमें से कौन पहले थे कौन बाद में थे, नानक वगैरह का नाम दे करके। तो इस तरह से भी आप टाइम पीरियड के साथ भी इनको ध्यान रखेंगे, कौन किसका शिष्य था, है ना। तो इन ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अब यहां पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है <coughs> कि ठीक है, तो इस तरह ये जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है कि उस सूफी संत का नाम बताइए जिसने अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार नीति की प्रशंसा की थी। तो इस इस क्वेश्चन को देखिए, देखने के लिए, देखने में बहुत टफ लग रहा है, लेकिन आप जब पढ़ेंगे तो आपको उस समय समझ में आएगा कि कौन सा ऐसा जो सूफी संत था जो उसके हमेशा बड़ाई कर रहा है, कौन सा ऐसा सूफी संत था जो उसकी हमेशा बुराई कर रहा है। राइटर्स के बारे में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन से लेखक ने किसकी आ, किसके बारे में प्रशंसा की है या किसने कौन सी पुस्तक लिखी है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप आराम से डील कर सकते हैं। आगे आते हैं, कल्चर एंड कल्चर जो है वो पर्शियन लिटरेचर पूछा जाएगा इसमें। उसके बाद establishment of Mughal empire, administration, society, political and literature. अब इसके बारे में जब आप मुगल के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको पॉलिटिकल हिस्ट्री से ज्यादा यहां पर आपका क्या होगा, सोसाइटी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, लिटरेचर बहुत ज्यादा मायने रखता है, आर्किटेक्चर बहुत ज्यादा मायने रखता है। ठीक है, पित्रा दुरा के बारे में पूछा जाता है, उसके बाद जो बाबर ने शुरू किया था, है ना, तो उन सारे क्वेश्चंस को बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस दिया जाता है। बाबर वाले के बारे में पूछा जाता है, पित्रा दुरा जो जहांगीर ने शुरू किया उसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, उसके बाद एक्सपेंशन ऑफ मुगल अंपायर, यानी बाबर से लेकर के औरंगजेब तक कितना ज्यादा बढ़ा, कितने राज्य थे, प्रांत थे, ठीक है, उनकी कौन कौन सी विजय की सैनिक अभियान किसने कौन सा चलाया था, ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, उसके बाद इसके बीच में ही आता है राइज ऑफ सूर डायनेस्टी। ठीक है, इसको भी आप आराम से बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, शेरशाह सूरी की बहुत ज्यादा जो सुधार कार्यक्रम थे वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और वो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक, चलिए आगे आते हैं। जैसे एक एक क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्ष 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने 12,000 सैनिकों की सहायता से लगभग डेढ़ लाख की फौज वाले इब्राहिम लोदी को हराया था। ठीक है, और बाबर ने बारूद और अग्नेयास्त्रों का प्रयोग में उत्कृष्ट सैन्य सैन्य शक्ति का सैन्य रणनीति का प्रदर्शन किया था। ठीक है, तो जब आप इस तरह के क्वेश्चंस को देखें, ठीक है, तो पहले तो घबराना नहीं है, और दूसरी चीज आप ये ध्यान रखेंगे कि आपको एक आइडिया होना चाहिए कि जब वो बाहर से आ रहा है तो उसके पास सैनिकों की संख्या कम रहेगी। अब एग्जैक्ट जानकारी के लिए थोड़ा सा इसमें डाउट या तुक्का लगाना पड़ सकता है, तो आपको ये पता है कि लगभग ये जो है वो हमारा सही है। और दूसरा ये तो आप फैक्ट के तौर पर कई जगहों पर ये देखे होंगे कि पहली बार बाबर ने ही पानीपत के प्रथम युद्ध में बारूद और अग्नेयास्त्रों का प्रयोग किया था। तो यहां पर क्या है, ये दोनों सही हो जाएगा और आर जो है एक ही सही व्याख्या भी हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप ध्यान से देखेंगे। आगे जो क्वेश्चन है वो आपका पूछा जा रहा है, जैसे सूची वन को सूची दो से मिलान करिए। अब जागीर पूछा गया है, जागीर क्या था, एक पुलिस कार्यालय था। ठीक है, दीवान जो था वो राज्य में सर्वोच्च नागरिक अधिकारी था। देश पांडे जो था वो एक परगना के लिए लेखा जोखा रखने वाला था, और फरास खाना जो था वो सैन्य सेना के रखरखाव के लिए अनुदान जो है वो दिया जाता था। तो इसको आप मिला लेंगे, ए का वन बी का टू, ए का वन बी का टू, सी का फोर और डी का थ्री, ये जो है आंसर आपका सेकंड वाला सही हो जाएगा। दूसरा आप देख लेते हैं यहां पर William Finch, Ibn Battuta, Ralph Finch और साथ में फ्रांसवा बर्नियर। तो आपको पता है कि रॉल्फ फिंच जो है वो जहांगीर के समय में आया था और विलियम फिंच जो आया था वो कब आया, सॉरी रॉल्फ फिंच जो आया था वो अकबर के समय में आया था और विलियम फिंच जो आया था वो जहांगीर के समय में आया था। और साथ में आपको पता है कि इब्न बतूता जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। तो बी का सेकेंड अगर आप देखेंगे यहाँ तो बी का सेकेंड दो ऑप्शन में है। तो केवल अगर आपको ये पता है कि इब्न बतूता किसके समय में आया है तो आप क्या कर सकते हैं कि <coughs> दो ऑप्शंस को निग्लेक्ट कर सकते हैं। ये आपका थर्ड और फोर्थ खत्म हो गया, ठीक, बचा दो। तो इसमें अब हमें एक भी अगर पता है, यानी हमको बस ये पता है कि विलियम फिंच जो है वो जहांगीर के समय में आया था, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो है वो विलियम फिंच यानी जो हमारा ए का थर्ड है ये आप फर्स्ट वाला ऑप्शन सही कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा लॉजिकल उस समय प्रेजेंस ऑफ माइंड भी लगाना पड़ता है। अब आ जाते हैं हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री में, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री में अब आपको ये सोचना है, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो बीच बीच में मैं बताते रह रहा हूं उसी के कड़ी में ये भी चीज समझिए कि आप किस पोर्शन को, क्योंकि है आपके पास लगभग मैं मान लेता हूं 36 टू 40 डेज, ठीक है। अगर थोड़ा सा शुरुआत में हो जाता है हिस्ट्री का तब तो अलग बात है, लेकिन थोड़ा सा अगर समय मिलता है तो लगभग आपके पास 40 दिन है। लेकिन आप जो प्रिपेयर करेंगे वो आप करेंगे 10 मार्च के हिसाब से। आपकी सारी रणनीति जो बनेगी वो ऐसी ही बनेगी कि हम जो है वो 10 मार्च तक अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे और उसको एक बार रिवाइज भी कर लेंगे, ठीक है। तो ये अंतिम में मैं बताऊंगा, जुड़े रहिए। अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अब आ जाते हैं यहां पर जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसमें क्या आता है, कॉलोनियलिज्म इन इंडिया, जिसमें ब्रिटिश राज और ब्रिटिश एक्सपेंशन इन इंडिया, ठीक है। तो भारत में उपनिवेश उपनिवेशवाद की शुरुआत कैसे होती है, ठीक है, जो विदेशी यूरोपियों का आगमन था उसके बारे में आप एकदम बेहतरीन ढंग ढंग से पढ़ेंगे। उसके बाद आपको पूछा जाएगा कि पुर्तगाली में कौन सा जो आ, कौन सा जो यात्री था वो वो आया था, मान लीजिए कि पूछ सकता है कि मुगल दरबार में कौन सा यात्री गया हुआ था, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। उसके बाद कौन सा ब्लू ओशन जो पद्धति आई थी, है ना, तो ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। वो किस यात्री ने शुरू किया था या किस पुर्तगाली ने शुरू किया था, ये क्वेश्चन पूछे जा, जा सकते हैं। उसके बाद ब्रिटिश राज एंड ब्रिटिश एक्सपेंशन में कई सारे युद्धों के बारे में पूछा जाता है। जैसे यहां पर है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 में ईस्वी में एक शाही चार्टर के द्वारा हुई थी। बिल्कुल सही बात है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1600 को हुआ था। इसने इस इसे सारे व्यापार का एकाधिकार नहीं दिया गया था, ठीक है। तो ये सही बात है, सारे व्यापार का नहीं मिला था इसको केवल आ, हाँ ठीक है, नहीं ये गलत बात है, ये सारे जो है वो गलत है। उसके बाद क्या है हमारे पास, तो अब इस ऑप्शन में देखेंगे अगर आप तो बी गलत है, ठीक है, बी गलत है, तो हमारे पास क्या आता है, ए सी डी जो है वो एक ही ऑप्शन जो है वो सही हमारे पास मिलता है, ठीक है। तो ये जो है वो हमारा एक थर्ड जो है ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस तरह से जब आप पढ़ाई करेंगे इसमें ब्रिटिश एक्सपेंशन के बारे में तो आप इन क्वेश्चंस को इजीली कर सकते हैं। आगे आते हैं, सोशल एंड कल्चरल डेवलपमेंट आपको पढ़ना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई सारे क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है, कई सारे question social and cultural development में। उसके बाद स्ट्रक्चर ऑफ ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में ऑल एक्ट्स आपको पढ़ना है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से शुरू करेंगे और जाकर के 1935 का जो आपका एक्ट था वहां तक आपको पढ़ना पड़ेगा। चार्टर एक्ट्स के बारे में पूछ सकता है, किसमें क्या सुधार दिया गया था, 10 लाख की जो शिक्षा के शिक्षा का लिए जो पैसा दिया गया था वो किस में दिया गया था, 1 लाख का जो शिक्षा का जो दिया गया था वो कब दिया गया था, किस एक्ट के माध्यम से दिया गया था। इस तरह के क्वेश्चंस आपको एक्ट्स के बारे में पूछा जाता है। उसके बाद इसके साथ और जैसे यहां पर दिया गया है, the colonial economic policies led to poverty and unemployment in India, यानी उपनिवेशिक जो आर्थिक नीतियां थी उसने इंडिया को पॉवर्टी में डाला, गरीबी में डाला। और इसका रीजन क्या दिया गया है, it encourage drain of wealth and deindustrialisation in India. तो ये बिल्कुल सही बात है <coughs> कि उनकी नीतियों ने जो उन्होंने व्यापार के ऊपर ददनी प्रथा जैसी नीतियां लगाई, नील उगाने के लिए बोला, <coughs> उसके बाद जो इनके सेटलमेंट्स आए, जो कृषि एग्रीकल्चरल सेटलमेंट, जो अस्थाई बंदोबस्त था, रैयतवारी बंदोबस्त था, महालवाड़ी था, इनकी वजह से कृषि की स्थिति जो है वो खराब हुई। तो ये दोनों जैसे ही अफेक्ट हुए तो भारत जो है वो अकाल में चला गया है ना, ऐसी स्थितियां उत्पन्न हो गई कि जो भारत के लोग थे वो भूखों मरने लगे। तो ये बिल्कुल सही बात है और इसका जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो जब आप डीपली पढ़ेंगे तो ऐसे क्वेश्चंस इजीली आप सॉल्व कर लेंगे, कहीं दिक्कत आपको नहीं आने वाली है, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था। अगर आप ऑल एक्ट्स पढ़ेंगे तो उसमें ये क्वेश्चन आएगा, बहुत ही सिंपल है, बहुत कम चांस है आने का, लेकिन पीवाईक्यू है भाई, मैं क्या बोल सकता हूं, आया है तो आया है, ठीक। तो ये आपको पता चलेगा कि जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट था तो उसी में वारेन हेस्टिंग्स को क्या बना दिया गया था, भारत के बंगाल के गवर्नर से बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। उसके बाद आप जब पढ़ेंगे 1833 का एक्ट तो उसमें आपको पता चलेगा कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था, जिसमें लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है वो प्रथम भारत का गवर्नर जनरल बन जाता है। उसके बाद जब 1858 का प्रोक्लेमेशन एक्ट पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो कैनिंग था वो भारत के गवर्नर जनरल से बदल करके क्या हो जाता है, प्रथम वायसराय हो जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको ध्यान से पढ़ने हैं, ठीक। उसके बाद और क्या यहां पे दिया गया है, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन का स्ट्रक्चर जो है वो आता है, ठीक।
उसके बाद आते हैं next, economic impact of British period. अब इसमें सेटलमेंट्स के बारे में बहुत डीपली पढ़िएगा, ठीक है, कि कौन कौन से सेटलमेंट्स कब आए, किसके द्वारा जारी किए गए, उनका क्या प्रभाव रहा, वो कितने क्षेत्र में थे, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चंस इस पोर्शन में बहुत इंपॉर्टेंट आते हैं, ठीक। उसके बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में पढ़ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए कौन सी नीतियां लाई गई, उसका भारत में क्या प्रभाव पड़ा है, ठीक है। नकदी फसलों के बारे में यहां पर पढ़ने को आपको मिल सकता है, ठीक। तो पहला यहां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि after which battle the pattern of companies commercial relation with India underwent the qualitative change, यानी कौन से युद्ध के बाद जो है वो भारत की इकोनॉमिक भारत की सॉरी कंपनी की जो कॉमर्शियल रिलेशन था, यानी जो हमारा क्या कहेंगे व्यवसायिक जो संबंध था वो बहुत ज्यादा बदल जाता है, ठीक है। तो ये दो जगहों पर हुआ है, पहला पलासी के युद्ध में और दूसरा जो है बक्सर के युद्ध में। तो आपको पता है कि बक्सर का युद्ध जो है वो ज्यादा महत्वपूर्ण था, किस लिए, तो आपको व्यवसायिक जो संबंध थे उसको बदलने के लिए। 1765 का इलाहाबाद का आपको 12 से 12 अगस्त और 16 अगस्त का संधि आपको पता होगा, ठीक है। अगर नहीं पता है तो पता करने की कोशिश करिए, और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलेंगे, बैटल ऑफ बक्सर को सही लगाते चलेंगे। इकोनॉमिक इंपैक्ट ऑफ सेटलमेंट के बारे में अब देखिए, यहां पर क्वेश्चन बहुत ज्यादा ट्रिकी है। क्या है क्वेश्चन? जमींदारी बंदोबस्त को अस्थायी बंदोबस्त भी कहा जाता है, ठीक। जमींदारी बंदोबस्त को अस्थायी बंदोबस्त भी कहा जाता है, अभिकथन एक है। और दूसरा क्या है, कारण दिया हुआ है, इस बंदोबस्त में कृषकों द्वारा जमींदारों को भुगतान किए जाने वाले किराए को एक स्थायी रूप से निर्धारित किया जाता था। तो पहला जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। क्या है कि जमींदारी व्यवस्था को ही क्या बोला जाता था, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था बोला जाता था। और दूसरा क्या कह रहा है कि जो जो हमारा क्या बोलेंगे एग्रीमेंट हुआ था वो अंग्रेज कंपनी का जो है वो किसानों किसानों के साथ हुआ था या जमींदारों के साथ हुआ था, ये क्वेश्चन है। और साथ ही साथ क्या जमींदारों का जो एग्रीमेंट है वो किसानों से किया गया था या नहीं किया गया था। तो इस क्वेश्चन को अगर आप डीपली अगर आप परमानेंट सेटलमेंट अगर आप पढ़े होंगे तो क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर पाएंगे। आपको पता चलेगा कि केवल जो है परमानेंट सेटलमेंट में क्या किया गया था कि जमींदारों के साथ एग्रीमेंट था कि आपको जितना भी धन मिलेगा उसका वन बाई इलेवन अपने पास रखेंगे और टेन बाई इलेवन क्या करेंगे, हमारे पास ला करके जमा कर देंगे। तो आपको कितना धन वसूलना है वो हमें नहीं पता है, वो आप क्या करेंगे अपने अनुसार तय करेंगे। तो इस वजह से जो सेकंड ऑप्शन है, कारण जो है वो गलत हो जाता है और ए सही है, आर सही नहीं है, ये ऑप्शन जो है वो सही हो जाता है, ठीक है। तो आपको एक आइडिया लग रहा होगा कि बहुत ज्यादा कठिन क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं। अगर आप एक राउंड भी पूरे इतिहास को पढ़ लेते हैं तो आप आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, बहुत कठिन नहीं है, ठीक है।
आगे आते हैं social and religious reform movement. बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे राजा राम मोहन राय के बारे में, स्वामी दयानंद के बारे में, ज्योतिबा फूले के बारे में, और भी केशव चंद्र सेन के बारे में, रविंद्र आपको देवेंद्रनाथ टैगोर के बारे में, है ना। तो ये क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से आप देखेंगे। जैसे यहां पूछा गया है कि the Theosophical Society advocate revival of ancient religion, बिल्कुल सही बात है, because madam H P Blavatsky came to India. <coughs> ठीक है, थियोसॉफिकल सोसाइटी ने बहुत ज्यादा एंशिएंट यानी प्राचीन इतिहास को बहुत ज्यादा बढ़ाया, ये बिल्कुल सही बात है। और ये कह रहा है कि क्योंकि जो मैडम एचपी ब्लावट्स्की थी, क्योंकि वो इंडिया आई थी इसीलिए ये काम हुआ। ठीक है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व होता है। तो ये जो है रीजन जो है वो इसका गलत हो जाता है। ठीक है, लेकिन ये जो पहला ऑप्शन है वो सही है, तो A is true and R is false. ठीक है, तो थियोसॉफिकल सोसाइटी को आपको ध्यान से पढ़ना होगा, ठीक है ना। चलिए आ जाते हैं सोशल एंड रिलीजियस रिफॉर्म। हाँ, यहां पर क्या क्वेश्चन है कि आ, पूछा जा रहा है कि देवेंद्रनाथ टैगोर ने राजा राम मोहन राय की परंपरा को आगे बढ़ाई, बिल्कुल सही बात है। ब्रह्म समाज ने हिंदू धर्म में सुधार के प्रयास नहीं किए, ये गलत बात है। परमहंस मंडली ने बंबई में सुधार की, ये बिल्कुल सही बात है। आपका एटीन एटीन फोर्टी नाइन के आसपास इसका जो है वो स्थापना होता है। स्वामी विवेकानंद ने वेदांत को पूर्ण तार्किक रूप से प्रसिद्ध किया, बिल्कुल सही बात है। और साथ में रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के शिष्य थे। अब यहां पर थोड़ा सा ट्रिक कर दिया, उल्टा पूछ दिया। क्या पूछ दिया कि रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के शिष्य थे? बिल्कुल नहीं, स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे। तो आप देख सकते हैं एक सी, ए सी और साथ में डी, ये जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन में सही है, तो इस ऑप्शन को आप सही कर सकते हैं। जब आप इन चीजों को पढ़ेंगे social and religious reform movement, तो इसमें इन पोर्शंस को आप ध्यान से देखिएगा, अच्छे से देखिएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं वो आपने प्रूफ भी देख लिया है। आगे आते हैं, अब एक बड़ा चैप्टर हमारे पास आता है, वो क्या है, नेशनल मूवमेंट इन इंडिया, और दूसरा है गांधीयन मूवमेंट इन इंडिया। ठीक है, ये दो पोर्शन ऐसे हैं जो अगर आप कवर कर लेते हैं, अच्छे से कवर कर लेते हैं, कौन-कौन से सोसाइटीज का स्थापना हुआ है, कौन-कौन से षड्यंत्र कांड चले हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, all India depressed class Congress की स्थापना किसने की थी, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप डॉक्टर बी आर अंबेडकर को लगाएंगे, जिसके प्रथम अध्यक्ष जो थे वो एम सी राजा थे। ठीक है, तो ये अब देखिए यहां पर क्लासेस के साथ साथ एसोसिएशन भी आता है। ठीक है, तो ऑल इंडिया डिप्रेस्ड क्लासेस लगा होगा, उस साथ में यहाँ एसोसिएशन लग जाएगा तो उसका आंसर कुछ अलग होता है। तो इस तरह से आपको जब भी पढ़ेंगे तो बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है। आगे आते हैं, अब यहाँ क्या है, कानपुर कॉन्स्पिरेसी केस है, उसके बाद काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस है, फाउंडेशन ऑफ एचएसआरए है, armed raid on armoury at Chittagong है, और फाउंडेशन ऑफ स्वराज पार्टी है। तो इसको आपको क्या करना है, एक क्रम में सजाना है। ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूं, आप इसको क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में बताएंगे और पढ़ने के बाद बताइए कि कानपुर जो षड्यंत्र केस था वो कब हुआ था, क्यों हुआ था। ठीक है, काकोरी कांड जो हुआ था वो कब हुआ था, इसके बारे में आप पढ़ेंगे। ठीक है, फाउंडेशन ऑफ एचएसआरए की स्थापना किसने की थी, सचिंद्र सान्याल कौन थे। ठीक है, चंद्रशेखर आजाद के बारे में आपको यहां पर पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद जो चिटगांव के बारे में आप पढ़ेंगे कि सूर्य सेन जो मास्टर दा के नाम से जाने जाते हैं, उनका, उनके बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद स्वराज पार्टी में आपको चितरंजन दास के बारे में पढ़ना पड़ेगा 1923 के बारे में। तो ये मैं छोड़ता हूं आपके ऊपर कि थोड़ा सा आप रिसर्च करिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये इसमें से सही करेक्ट जो इसका जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर होगा वो क्या होगा। आगे चलते हैं, जन आंदोलन और ब्रिटिश रूल, इसमें कई सारी चीजें आती हैं, जैसे पीजेंट मूवमेंट आता है, आदिवासी आंदोलन आता है, इन दोनों को आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। किसके नेता कौन थे, कब शुरू हुआ था, किस कारण से शुरू हुआ था, सन्यासी विद्रोह क्या है, पागलपंथी विद्रोह क्या है, ठीक है, उसके बाद संथाल विद्रोह कब हुआ था, ये सब क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। जैसे the Indian army was carefully reorganised after 1858 to prevent the recurrence of the after revolt, यानी इंडियन आर्मी में बहुत बड़ा परिवर्तन किया गया। क्या परिवर्तन हुआ था, मतलब ये सही है या गलत है, पहले तो क्वेश्चन यही है। तो ये सही है क्योंकि उस समय क्या आया था, पहले जो है वन रेशियो फाइव का आंकड़ा रहता था, जो अंग्रेज, एक अंग्रेज पे पांच जो है वो भारतीय रहते थे, इसको बदल करके क्या किया गया, टू रेशियो फाइव कर दिया गया। तो जाहिर सी बात है बिल्कुल सही है कि भाई चेंज तो हुआ है, ठीक। उसके बाद दूसरी जो क्वेश्चन, दूसरा जो रीजन दिया गया है, it was to minimise the capacity of Indian soldiers to revolt, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो यानी both A and R are correct and R is the correct explanation of A, ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। चलिए आगे आ जाते हैं। तो mass movement and British rule से क्या है, तिलक, तिलक के साथ मिलकर केसरी पत्रिका किसने शुरू की, पत्रिकाओं के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, पहली उर्दू अखबार कौन था, पहला उर्दू पत्रिका कौन था, ठीक है, हिंदी अखबारों के बारे में आप पढ़ेंगे। तो इसका क्या हो जाएगा, जी जी अगरकर जो थे वो क्या थे, पत्रिका इन्होंने शुरू किया था इनके साथ। उसके बाद यहां पर संथाल रेजिस्टेंस के बारे में, Bengal indigo resistance, Deccan uprising, coal uprising, इन चारों के बारे में भी आप पढ़िए और यहां पर मैच द फॉलोइंग आपको करना है, ठीक है ना। चलिए आगे आ जाते हैं। मास मूवमेंट, अब यहां पर आपको नाना साहिब कहां से थे, हजरत महल कहां से थी, कुंवर सिंह कहां से थे, खान बहादुर खान कहां से थे, ये आप तीनों में से बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको क्या कर सकते हैं, मैच कर सकते हैं। अगर आपने 1857 का पढ़ा होगा विद्रोह तो आपको एक, एकदम इजीली कौन कहां से नेता है, लखनऊ, रोहिलखंड है ना, रोहिलखंड, कानपुर और बिहार, इसको आप मैच कर लेंगे, ठीक है। इसको भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इंडियन नेशनल कांग्रेस समिट, अब इसके बारे में 18, 1885 से लेकर के 1947 तक आपको पढ़ना पड़ेगा कि पहले पारसी अध्यक्ष कौन थे, पहले ब्रिटिश अध्यक्ष कौन थे, महिला के बारे में कौन से अधिवेशन में क्या बोला गया था, कराची अधिवेशन कहां कहां हुआ है, 1931 का जो कराची अधिवेशन था उसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सूरत अधिवेशन के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लखनऊ अधिवेशन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, फैजपुरी अधिवेशन था। तो ये सब क्वेश्चन, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट समिट्स हैं जो आप आराम से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे तो समझ में आएगा, ठीक।
अब इसको भी देख लेंगे आप, होम रूल मूवमेंट था, उसके बाद मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार 1947 हो गया, फिर रॉलेट एक्ट कब आया था, ठीक है, जालियांवाला बाग मैसेकर के बाद में, फिर लखनऊ पैक्ट 1916 हो गया, आप इसको मैच कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद रॉलेट एक्ट जो है वो आफ्टर जालियांवाला बाग है, सॉरी जालियांवाला बाग से पहले ही आया हुआ है, ठीक है, 1919 में ये पहले आया है, ये 13 अप्रैल, अ, 1919 को होगा, है ना, 1919 को। और होम रूल मूवमेंट जो है वो पहले से ही शुरू था, 1916 के आसपास ये भी शुरू हो चुका है, तो इसको भी आप आराम से मैच कर सकते हैं। आगे आते हैं गांधीयन मूवमेंट और कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, ठीक है। तो ये दो चीजें दो जगहों पर आ रहा है। पहला था वहां पर क्या है, ऑल एक्ट्स के बारे में पढ़ना, तो उसमें जब आप पढ़ेंगे तो, अ, ब्रिटिश के द्वारा जो जो एक्ट लाए गए हैं, साथ में कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट में आपको क्या पढ़ना होगा, जैसे यहां एक क्वेश्चन भी शायद पूछा गया है, हाँ, राजा जी फॉर्मूला, ठीक है। तो राजा जी फॉर्मूला का क्या था कि जो राजा जी थे यानी चितरंजन दास, इन्होंने पहली बार, पहले कांग्रेसी ऐसे थे जिन्होंने पाकिस्तान के प्रस्ताव को स्वीकार किया था। उस पर क्या था, गांधी जी और जिन्ना के बीच में लगभग 14 दिनों का संवाद चला था, तो ये कब चला था। साथ में शिमला कॉन्फ्रेंस के बारे में, अराइवल ऑफ कैबिनेट मिशन कौन था, कब आया था, direct action day, Lahore resolution of Pakistan for Pakistan. तो ये सब क्वेश्चंस आपको एकदम फैक्चुअल, एकदम सिंपल सिंपल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो, अ, इस तरह से आप इसको कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के तौर पर देखेंगे कि भारतीय संविधान जो बन रहा है उसमें कांग्रेस का कितना योगदान है, मुस्लिम लीग का कितना योगदान है, उन्होंने क्या प्रस्ताव रखे थे, किस तरह का प्रस्ताव था, डॉक्टर बी आर अंबेडकर का क्या योगदान था, किस तरह से उन्होंने दलित, अ, के बारे में अपना पक्ष रखा था, ठीक है, गांधी जी का जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के ऊपर, अ, कि-, क्या रोल था। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे आप। फिर गांधीयन मूवमेंट के बारे में आपको पढ़ना है, अलग-अलग जो आंदोलन गांधी जी के द्वारा किया गया था, है ना, चंपारण से लेकर के अहमदाबाद, खेड़ा, आपको असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। साथ में गांधी इरविन पैक्ट हो गया, तीनों जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे, ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। आगे आते हैं जो हमारा लास्ट पोर्शन है ऑलमोस्ट, एक हमारा मॉडर्न हिस्टोग्राफी है जिसमें India wins freedom, Maulana Abul Kalam Azad, लेकिन कई बार थोड़ा सा इसमें <coughs> डिफिकल्ट क्वेश्चन भी पूछ देता है, ठीक है। तो आपको स्कूल्स पढ़ने पड़ेंगे कि कौन-कौन से स्कूल्स हैं, रोमिला थापर किस स्कूल के आती है, इरफान हबीब किस स्कूल से आते हैं, किसने क्या बुक लिखा है, ठीक है। अ, जैसे व्हाट इज हिस्ट्री एक इंपॉर्टेंट बुक आती है, फिर उसके बाद द हिस्टोरियन क्राफ्ट एक बुक आती है, वो किसने लिखा है। ऐसे क्वेश्चंस आपको मॉडर्न हिस्टोग्राफी में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। एक से दो क्वेश्चन इस पोर्शन से पूछे जाते हैं, एकदम पक्का पूछे जाते हैं। और आता है लास्ट में हमारा यूरोपियन हिस्ट्री, फ्रेंच, इंग्लैंड और American and, uh, Russian revolution, world war first and second, है ना।
तो इसके लिए मैं क्या सजेस्ट करूंगा कि आप इस पोर्शन को छोड़ भी सकते हैं। क्यों छोड़ सकते हैं? क्योंकि आपको दो क्वेश्चन पूछा गया था, जैसे अमेरिकी सेना वायुसेना बेस पर्ल हार्बर पर किसने हमला किया था, अब ये कौन नहीं बता सकता है, ठीक है ना। उसके बाद बोस्टन टी पार्टी किस घटना से संबंधित थी, ये भी क्वेश्चन बहुत एकदम सिंपल सा क्वेश्चन पूछ दिया गया था, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको टिक कर सकते हैं, ठीक है। जापान और साथ में अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा। और एक साथ एक, एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, यहां क्या है कि ये जो क्वेश्चन दोनों है वो 2022 का पूछा गया है, 2023 में वर्ल्ड हिस्ट्री से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। तो आपको मेजरली मैं कहूंगा कि आपको फोकस करना है, वो किस चीज पे फोकस करना है, वो फोकस करना है आपको इंडियन, इंडियन हिस्ट्री के ऊपर फोकस करना है। बात समझ में आ रही है? वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए आप लास्ट में कुछ दिन का समय रखिए और उसी में आप उसको कंप्लीट करने की कोशिश करिए। अब आ जाते हैं थोड़ा सा रिसोर्सेज के बारे में कि कैसे आप फ्री तरीके से तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो इसमें क्या है कि follow any one lecture series from YouTube. आपको मैं बता दूं कि बरेली के एक आर, आर के सर हैं शायद, है ना, आर के सर का एक प्रधानमंत्री बरेली का एक चैनल होगा मुझे लगता है, तो आर के सर वहाँ एक टीचर है, बहुत प्यारा पढ़ाते हैं, उनका पूरा सीरीज पड़ा हुआ है। अगर आप उनके वीडियोस लगभग टू एक्स में देख जाते हैं, टू एक्स बहुत स्लो बोलते हैं, two X one point five X में आराम से उसको देख सकते हैं, तो आप उससे थोड़ा सा कम कंप्लीट कर सकते हैं। या कोई टॉपिक अगर आपको नहीं मिल रहा है तो हमारे चैनल पर बहुत सारे लेक्चर्स पड़े हुए उनको आप देख सकते हैं। उसके बाद और कोई भी चैनल आपको दिखता है तो वहां से जाकर के फ्री में आप क्या कर सकते हैं, यूट्यूब से रिसोर्सेज आप देख सकते हैं, उनके बारे में समझ सकते हैं। एक स्टैंडर्ड बुक जो है वो आप फॉलो करिए, जैसे स्टैंडर्ड बुक भी आप फॉलो कर सकते हैं, उसके साथ साथ ये जो दो बुक्स मैंने बताई है, जैसे आर्या पब्लिकेशन हो गया और साथ में घटना चक्र हो गया, ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए, ये हिंदी मीडियम बच्चों के लिए। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज आती है, वो आती है अटेम्प्ट टेस्ट। अगर आप फ्री में टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो BHU वाले ऐप डाउनलोड करिए और वहां जाकर के आपको सारी डिटेल्स आपको जो है मैं क्या बता रहा हूं कि वहां पर आप फ्री टेस्ट जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। बात समझ में आई? हर बुधवार और रविवार को हमने फ्री टेस्ट जो है वो शुरू किया हुआ है। अगर आप चाहें तो इस टेस्ट सीरीज से जुड़ करके भी अपना प्रयास कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, साथ में लास्ट जो है वो है टेलीग्राम क्विज। BHU वाले The Historika अपने चैनल पर क्या करता है कि हर रात नौ बजे एक टेलीग्राम क्विज चलाया जाता है जिसमें बच्चे अपना अभ्यास करते हैं, ठीक है। तो आप इसके माध्यम से भी जो है वो अपना प्रयास कर सकते हैं, इसके माध्यम से भी अपनी कोशिश कर सकते हैं, ठीक। अंत में मैं दो चीजें कहूंगा कि अगर आप अभी तक जो हमारा टेस्ट सीरीज है वो अगर आप नहीं जुड़े हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, बहुत ज़्यादा सजेस्ट करूंगा कि अगर आपकी तैयारी अच्छी हो गई है, थोड़ा भी अगर आपने पढ़ लिया है तो प्रयास करने के लिए आप टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, टेस्ट सीरीज हमारी बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की है। इसमें आपको लगभग 20 प्लस आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, 30 प्लस आपको Chapterwise Test मिलेंगे, 10,000 प्लस की आपको पीडीएफ मिल जाएगी, डेली Live Classes मिल जाएगा और ये सारी चीज़ें जो मिल रही हैं वो 699 पे ही अभी फिलहाल में ऑफर के साथ अवेलेबल है। तो आप इसको परचेज कर लीजिए, जाकर के आराम से आप अपनी तैयारी को बहुत ही बूस्ट कर पाएंगे। बात समझ में आ गई। दूसरी चीज, अगर आपने अभी तैयारी शुरू भी नहीं की है तो आप चाहें तो संग्राम बैच आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, संग्राम बैच जो है वो हमारा फुल जो लेक्चर की सीरीज है जिसमें सत्ताईस सौ रुपए में आप आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे, उसके साथ साथ उनका नोट्स मिल जाएगा, CLASS NOTES मिल जाएंगे, Study Material मिल जाएंगे, ये सारी चीजें। लेकिन मैं बहुत ज्यादा इंसिस्ट नहीं करूंगा संग्राम बैच के लिए क्योंकि इसमें लेक्चर लेक्चर्स बहुत ज्यादा है। तो अगर आप में पोटेंशियल है कि आप देख सकते हैं तो ही आप इसके लिए आगे बढ़िएगा। और एक चीज और बता दूं कि संग्राम बैच अगर आप लेते हैं तो आपको टेस्ट सीरीज लेने की जरूरत नहीं है, आप इसी में इन दोनों चीजों का आप फायदा उठा सकते हैं। बाकी फ्री में जो है वो हमने डोंट ब्रेक द चेन एक पैटर्न, एक पीडीएफ जो है वो हमने अपलोड कर दिया है जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लिंक से जाकर के उसको डाउनलोड करिए और अपने घर में चिपका करके अभी से तैयारी जो है शुरू कर दीजिए। डे वन, डे टू, डे थ्री अपना एक चार्ट बनाइए कि किस तरह से किस पोर्शन को मुझे कंप्लीट करना है और उसके उसी, उसी की उसी के पैटर्न पे आप जो है वो अपने कोर्स को, अपने सिलेबस को खत्म करने वाले हैं। ठीक, इसमें PYQ और आपका जो अ, सिलेबस है वो बहुत ज़्यादा आपके लिए कारगर सिद्ध होने वाला है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को कर लीजिएगा लाइक और अपने दोस्तों तक जो भी CUET PG History की तैयारी कर रहे हैं उन तक शेयर करना मत भूलिएगा। अपना प्यारा सा कमेंट इस चैनल पे छोड़ते जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।